हम अभी श्रीनगर में हैं और यहाँ पे आज BJP इकाई ने विलय दिवस का जो है जश्न जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से मना रहे हैं और ये तिरंगा यात्रा जो है वो निकालने की कोशिश कर रहे हैं और ये संभाविक तौर पर यहाँ से एस के आई सी सी तक ये निकालने वाले हैं। पहली बार कश्मीर में देखा गया है कि इस आज विलय दिवस के अवसर पर भाजपा द्वारा ऐसी बड़ी रैली का आयोजन किया जा रहा है और इसमें भाजपा नेताओं के अनुसार 600 से अधिक कार्यकर्ता जो है वो शामिल हैं और ये यहाँ से गाड़ियों की एक रैली में जो है एस के आई सी सी तक पहुँचेंगे और उसके बाद अगर हम कहें सुरक्षा के कड़े प्रबंध के तहत जो है एस के आई सी सी पहुँचेंगे। वहीं पे जो नेता यहाँ पे हैं उनका साफ कहना था कि ये इसीलिए किया गया है कि विलय दिवस आज तक जो बिल्कुल एक छोटे स्तर पर मनाया जाता था, एक बड़े स्तर पर इस वजह से भी मनाया गया है कि जो पीपल्स अलायंस का दावा है, विशेष तौर पर mehbooba mufti का जो दावा था कि वो तिरंगे को हाथ नहीं लगाएगी जब तक कश्मीर का तिरंगा बहाल नहीं होता, कश्मीर का जो झंडा है वो बहाल नहीं होता है। लेकिन आज अगर हम बात करें तो ये जो है भाजपा उन कार्यकर्ताओं को भी एक आ, मिसाल और सबूत देना चाहती है कि ये जो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी ये तिरंगा यात्रा यहाँ से जो है निकल रही है और ये तिरंगा यात्रा जो है एस के आई सी सी श्रीनगर में जो है वहाँ तक जो है जाएगी। वहाँ पे फिर इस तिरंगे को लहराया जाएगा। वहीं पे जम्मू के समेत कश्मीर में भी आज पहली बार ऐसी हलचल देखने को मिल रही है और ऐसी ऐसा पहली बार देखने को मिल रहा है। वहीं पे आज यह तिरंगा यात्रा इसलिए भी जो है आयोजन किया गया है कि ये साफ तौर पर पीपल्स अलायंस को एक जवाब है कि यहाँ पे लोग जो है तिरंगे के साथ है। मेरा TV nine Bharatvarsh, Srinagar.
फिक्र आपकी, सोमवार से शुक्रवार रात 9 बजे सिर्फ TV9 Bharatvarsh पर।